नमस्कार मेरे किसान भाईयों दोस्तों राम जी फिस्ट के चनल में आपका स्वाज़त है आज का विशय है कि पचीस हजार खर्च करके 45-50 दिन में कैसे आप 10 लाक रुपयादी कमाई कर सकते हैं कितना अस्चर्च की बात है आज इसी विशय पर मैं चर्चा कर रहा हूं एक पर लेजे टेटीस दिश्मिल का जटेटीस दिश्मिल के पोखर में आप दरी साफ सुत्रा है क्लियर है तो पूजर की जरूत नहीं है किसी तरह की मेजिशन की जरूत नहीं है ज़दी ओफ किलियर नहीं है आजए बाज़े मशली है उसमें आप आधा केजी 500 ग्राम प्यक तोटल आजेबाजे मस्ली क्लिये मुकड़े जोब साब बेंग है सब मर जाएंगा पुखर क्लियर हो गया अब क्लियर पुखर में आपको क्या देना है तो आपको चार गोरी चुना यानि 40 केजी जिसका दाम साड़े चार सो से पान सो प्रक्राइब 10 केजी खली डालना है उसका दाम साड़े तीन सो रुप्य जदी उसमें आप एक सो ग्राम क्लियर डालते हैं उसमें 200 आपका पूल मिलाकर कितना खर्च होता है देखिए और आपको मचली को पालने में जो 45 दिर मचली को पालिएगा चार छो केजी आट केजी दस केजी पंड़ा केजी खली देदे करके उससे एक कुंट्रल और आपको फूल मिला करके 3500 से लेकर 4000 रपय तक आपको खली और एक कुंट्रल लेना पड़ेगा इस सब मिला करके आपको 25,000 पर खर्च पड़ा इस्पॉन का दाम 20,000 मिला करके तो आपका 25,000 में आपके पोखर में 10 बाटी इस्पॉन का फ्राइव त्यार हो जाएगा मिनिमम आपका 10,000,000 जिसमें की 5,000,000 का गरंटी है ये 5,000,000 फ्राइव जो त्यार होगा ये 5,000,000 फ्राइव को आप जदी मिनिमम रे 2 रुपया में भी जदी बेशते हैं तो आपको 10,000,000 रुपया की प्राप्ति होगी मात्र 45 से 50 दिन के भीतर आपको इस बात पर ध्यान देना होगा कि आपको हर समय नदी का ही स्पोन यानि नेचरल फिश स्पोन या दीम पोना मिलना चाहिए कि ए दीम पोना या फिश स्पोन आपको कैसे मिलेगा आप मेरे राम जी फिश के अचैनल से जोगा जोग करते रहिए मैं इस विशे में आपको हमेशा सहिस्ट करता रहूँगा या जुरत लाएगा तो मैं उसकी सप्लाई आपको करा सकता हूँ और इस स्पॉन को ले करके आप ज़दी फ्राई बनाते हैं आपको सर्व से उत्तम वीग मिलेगा इसमें किसी तरह का दोमत नहीं है और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और उसको बेल बटम डबाकर मेरे सवाजोग में रही है किसी तरह का भी समस्या आपको पैदा होता है कि आपके समझ में नहीं आता है तो आप मुझसे जोगा जुक कीजिए कमेंट कीजिए उन्से फोन पर आलु झाल बटम एफियों, पर झालुर एम पर आलुक कीजिए मैं रही है।